मेरे साथी और असाम के पूर्वो मुख्यमंत्री सरवानन सुनवाल जी जिनको आज से मेंस्ट्रिम में आकर कारवी आंगलोंग ख्षेत्र के पूरे विकास की जिम्मेदारी लेनी है ऐसे सभी पांच संगठनों के मेरे कारवी आंगलोंग से आये हुए प्रतिनिदी भाहियो यहाँ पर उपस्ती असाम सरकार के मंत्री गण, विधायक गण, केंद्रिय गुरूस अचीव, स्रीमान बल्ला जी डियाइबी अर्विन सर्मा जी, स्री अक्साई जी, डीजीपी आसाम, चीप सेकरेटरी आसाम, एडिशनल सेकरेटरी नॉर्थ हीष्ट और उपस्ती स्तभी को आद में रदय से बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ कि कारभी आंगलोंक शेत्र में बहुत लंबे समय के बाद सांती के यूग की सुरुआत हो रही जबसे नरेंद्र मोदी जी प्रदानमंत्री बने तब से उनका नॉर्थिस्ट नकेवल फोकस का एडिया रहा है परन्तु नॉर्थिस्ट का सरबांगिन विकास और सांत और समरूत नॉर्थिस्ट कैसे बने उनके लिए एक महतवपून कांग रहा है और इसी के तहट असाम में सांती हो अंदोलन न हो उग्रवाद न हो हतियार न चले गोली न चले और असाम की सभी आबादी पूरी की पूरी आबादी चाहे पहाड पर रहने वाली जन जाती हो मैदान में रहने वाली जन जाती हो सहर में रहने वाले लोग हो या गाव में रह कैसे हो इस स्केत्र में मोदी जी के नेत्रूत में बहुत प्रयास हुआ है साथ साल में और पहले पार्टी के अध्यक्स के रूप में और धाई साल से मोदी जी की मंत्री परिशद में उनके साथी के रूप में मैं इसको बहुत बारिकी से देख रहा हूं, फॉलो कर रहा हूं आज जो हम कार्वी आंगलोंग इत्यासिक समझोता जो अभी अभी संपन हुआ चार सितंबर दोजार इक्किस ये दिन आसाम और कार्वी क्षेत्र के इत्यास में सुवन मई अक्षरों के साथ निश्चित रूप से दिखा जाएगा क्यूंकि आज पांच से अधीक संगठनों के लगबग एक हजार केडर ने हत्यार डाल कर मेंस्ट्रिम में आने की सुरुवात करी है और उनके पुनवर्शन के लिए असाम सरकार और भारत सरकार पून तया कटिबध है और यह नरेंद्र मोदी सरकार की निती है जो हत्यार छोड़ कर आता है उसके साथ आने वाले से भी ज्यादा विनम्रता से बातचित करकर जो वो मांगते हैं उससे भी ज्यादा दे कर उनको विकास की मुख्यधारा में समाहित करना और यही निती का परिणाम है कि एक के बाद एक के बाद एक सभी जो पुरानी समस्या है नरेंद्र मोदी सरकार को वारिस वार्षा में मिली थी उसको हम समाप्त करते जा रहे हैं जहां तक कारवियामलों का सवाल है हम लगबग असाम सरकार पांच वर्ष में एक हजार करोड रुपया एक शेत्र के विकास के लिए खर्च करेगी प्रती बज़ेक में 200 करोड रुपय यह बहुत बड़ी बात है आप लोगों के साथ वार्था सुरू करने से पहले ही आपका था कि भी हमारा दिल्ली में कोई भवन नहीं है इसका सिलान्यास हुआ था एहमन जी और सर्वानन जी दोनों थे उस वक्त तब मैंने कहा था कि आप एक बार वार्था को पट्री पर चड़ाइए यह हमने एक हम हमारी वर से सुरुवात करी है और आज आप जाकर देखे प्रहुन का काम का बहुत अच्छे तरीके से चल रहा है और कुछी समय में कारभी आंगलोंग से आने वाले भायों बेनों को दिल्ली में अच्छी रहने की सुवीदा मिल जाएगी और आज जब एग्रिमेंट हो र जाते हैं कि यह हमारा रहतो हो चाहे बो डो लेंड एग्रिमेंट हो चाहे प्रु समझोता किया हो चाहे तृपुरा के एनलेप्टी का समझोता किया हो, चाहे कारविया अंगलों का किया हो, मैं आप लोगों को विश्वास दिलाना चाहता हूं कि आगे के तीन समझोते जो हमने करे हैं, इसके असी प्रत्सत से ज्यादा सर्ते पूरी हो चुकी है, और बोडो लेंड में तो लगबग सब पूरा हो चुका है, ब्रू समझोतों में भी परसो ही मैंने रिव्यू किया था, लगब बारा सो लोगों का रहने का पूरा व्यवस्ता बन चुका है, उनको जमी दाबन टीट कर दी गई है, उनको काड दे दी गई है, खाने पीने की व्यवस्ता कर दी है, अच्छे स्कूल बनाये ज रूपया देना था, उसमें से 40-40 की दो किस्ते हमने दे दी है, और लगब लगब जीस 88 के डर ने हठ्यार डाला था, उनको सब को रिहाबिलिटेशन के लिए भी हमने पूरा हमारा वादा था, वो पूरा किया है, मैं आज पांचो संगठन के जो नेता यहाँ है, उनको और सीम को दोनों को बच्चन देना चाहता हूं, भरोशा दिलाना चाहता हूं, इस सारी सर्ते हम तै किये हुए समय के अंदर ही पूरी करेंगे, और लंबा कार्भी आंगलों के लिए सांती और विकास का यूग का सुरुवात होगा, ससस्त्र समों के कैडर के पुनरवास के लि स्थापना का भी एक मसोदा हमने तैयार कर दिया है, और Consolidate Fund of State उसमें जो संसोधन करना है, वो अगले ही बजेट सत्र में आसाम सरकार लेकर आएगी, इसमें हमारे मन में कोई confusion नहीं है, अधिक विधाई और प्रसासिक सक्तियों देने का जो प्रस्ताव है, इसका भी एक खाका लिगल ओपीनियन के लिए घया हुआ है, लगबग पीपल्स डेमोक्रितिक काउंसिल अप कार्बी, कार्बी लॉंगरी नौर्थ कछार हिल्स लिबरेशन फ्रंट, कार्बी पीपल्स रिबिलरेशन टाइगर्स, कुकी लिबरेशन फ्रंट और उनेटेट पीपोर्ल् कार्मी ये पांचो संगठन के सभी कैडर को मेंस्ट्रिम में सन्मान के साथ बसाने की भी योजना तयार है, लगबग ऑटोनोवस काउंसिल पैकेज के 350 करोड की लागत के 32 प्रकल्प औरेडी चालू हो चुके अलग-अलग चरण में हैं, और कार्बी दिमासा भवन जैसे म प्रोजेक्ट भी आपके क्षेत्र में हमने समझोता होने के पहले ही चालू कर दिये हैं, जो समझोते के मतलब बारी सम आप तो थे ही लगबग लगबग पूरे हो गए, और सेंटर पूल की NLCPR स्कीम के तहट 200 करोड के और 20 प्रोजेक्ट, 10-10 करोड की अवरेज का, वो भी आज पैसा उसका अबंटित कर दिया गया है, दिफू में असम पहाडी मेडिकल कॉलेज और रिसर्च सेंटर का उद्गाटन किया गया है, इसका एकडेमिक पहला सत्र भी सुरू होगा है, बागोरी प्रवेस्तान पर परियटक लॉंच के विकास के लिए भी काम लगबग पूरा हो चुका है, दिफू में कैंसर देखभाल, कैंदर का निर्मान का काम चल रहा है, मैं आया था, तभी इसका उद्गाटन किया था, और आने वाले दिनों में इस सेत्र के संपूर विकास के लिए, और मुख्यतवे गाओं के विकास के लिए, सभी कदम उठाने के लि मैं मानिय प्रधानमंत्री जी, आसाम सरकार और भारत सरकार के ग्रूव व्याक की ओर से, आपको संपूर रूप से भरोसा दिलाना चाहता हूँ, कि आप जो भारत सरकार के साथ, असाम सरकार के साथ समझोता किये है, ये इस सेत्र के सांती और विकास के लिए, और समझोते की सारी सर्तों का हम बहुत अच्छे तरीके से समय बद तरीके से पालन करेंगे। मैं फिर से एक बार समझोते के लिए बहुत समय से चर्चाय हो रही थी, असाम सरकार के अधिकारी भी लगे थे, हैमन जी भी लखे थे, सरवानन जी के समय में भी काफी काम हुआ, हमारे आईबी की पूरी टीम, डी आईबी के नेतुतों में लगी थी, और गुरू मंत्राले क पूरी टीम, अर्विन अजे भनला जी के नेतुतों में लगी थी, मैं सब को भारत सरकार की ओर से रदय से धन्यवाद करता हूं, और ये पांच संगठन के सभी प्रतिनीजियों का विशेश धन्यवाद करकर मेरी बात को समाप्त करता हूं, वंदे मातरम.